आज का प्रेड ना पाते समन वैसे विकाश इसका आर्थ यह हुआ कि जहां सामन जश्य है पती पत्ने के बीच के अंदर भाई भाई के बीच के अंदर और पिता पुत्र के बीच के अंदर एक देश का दूसरे देश के साथ मैं एक गाउं का दूसरे गाउं के साथ मैं एक परिवार का दूसरे परिवार के साथ में एक समाज का दूसरे के साथ में जहां पर समनवय है समनजश्य है एकुलिब्रियम है वाविकाश है क्योंकि जहां पर दुराव होता है गर में भी देखिए जहां पती पत्नी लड़ते रहते हैं उनका जीवन तो कराब होता है उनके बच्चों का जीवन अवश्य कराब होता है क्योंकि बच्चे कॉपी करते हैं वो कॉपी कहां से करते हैं माता पिता के आचरन से करते हैं तो ये व्यक्ति पर निर्बर करता है ये हमारे पर निर्बर करता है कि हम सामन्जश्य रखें, ये अलगाव रखें, अलगाव रखने से फाइदा क्या है? हमारे पास बुद्धी है, हमें चिंतन करना चाहिए, कि हम दूसरे से अलगाव क्यों रखें, दूसरे से लड़ाई जग्रा क्यों रखें हम दूसरे के साथ में किरिया प्रकिरिया क्यों करें उसे फाइदा किया हो सकता है कि हमारा किसी के साथ में डिफरंस हो ये बात हो सकती है क्योंकि मुंडे मुंडे मतिरी बिना मतवेद होना जो है हो सकता है यह मानवी प्रकरती है लेकिन जो मनुभेदना हो क्योंकि उसमें दोनों को नुकसान है उसके मतवेद के कारणों का पता करो कि किस कारण से मतवेद है और मतवेद दोनों तरब से होता है असमनवे दोनों पक्षों से होता है एक पक्षे नहीं होता है समझदार पक्ष होता है उसका कारण करके और दूसरे के साथ बात शी डायलोग करके उसका निवारण करके असमनवे हिस्तती को समनवे में बदल देता है तो कुल मिला करके प्रक्रते का नियम है कि समन वैसे ही विकास होगा और हर समन वैसे विक्राव होगा हमारा प्रत्वी में जितना होता है और हर समन वैसे होगा